नमस्कार, स्वागत है आपका राज की बात में। आज हम बात करेंगे Rajya Sabha चुनाव में Congress की स्थिति को लेकर। संतावन सीटों पर पंद्रह राज्यों के Rajya Sabha चुनाव के लिए दस उम्मीदवार Congress ने घोषित कर दिए हैं और उसके बाद Congress के अंदर कैसे घमासान शुरू हो गया है। Congress के भीतर हर राज्य में बागी गुट तैयार हो गए हैं और अब Congress के नेता Sonia Gandhi, Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी तीनों की परेशानी इस बात के लिए बढ़ी हुई है कि किस तरीके से इन लोगों को मैनेज किया जाए। ये स्थितियां पैदा हो गई है कि अब कुछ समय के अंदर ही Congress के कई बड़े-बड़े नेता पार्टी छोड़ सकते हैं। हम बात करेंगे इन्हीं मुद्दों पर कि Congress जिन-जिन राज्यों में उम्मीदवार बनाया है Rajya Sabha का, उन राज्यों की स्थिति क्या है, उसके अंदर के नेता कैसे परेशान हैं। अब सबसे पहले जानते हैं कि 10 जो Rajya Sabha के उम्मीदवार बनाए गए Congress के अंदर, उनकी क्या-क्या स्थिति है। Rajya Sabha में जो उम्मीदवार बनाए गए हैं उसमें बड़ी लॉबी काम किया है और वो है गांधी परिवार के भीतर भी एक स्पष्ट विभाजन देखने को मिला है। हालांकि प्रियंका गांधी नहीं बन पाई उम्मीदवार और उनको ऑफर दिया जा रहा था, लेकिन प्रियंका गांधी ने लॉबिंग बहुत बेहतरीन की है। जिस तरीके से Rahul Gandhi अपने करीबी नेताओं को Rajya Sabha भेज रहे थे, उसी तरीके से प्रियंका गांधी ने अपने करीबी नेताओं का ध्यान रखा और उत्तर प्रदेश से तीन तीन नेताओं को Rajya Sabha का उम्मीदवार बनवाया है। इसमें सबसे बड़ी भूमिका प्रियंका गांधी की रही है, क्योंकि Rajeev Shukla भी प्रियंका गांधी के बेहद करीबी माने जा रहे थे इस बीच। तो दूसरी तरफ Pramod Tiwari और Imran Pratapgarhi भी प्रियंका गांधी की टीम में थे। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव बुरी तरह से हारी है Congress, लेकिन फिर भी प्रियंका गांधी आगे की रणनीति देख रही हैं और वो अपने लोगों को कम से कम Rajya Sabha के माध्यम से ही खुश करना चाहती थी, ताकि उनका भी एक लॉबी Congress में मजबूत रहे। उन्हें ऑफर दिया जा रहा था Rajya Sabha जाने की, लेकिन वो परिवार में टकराव स्पष्ट तौर पर ना हो जाए इसलिए उन्होंने ऑफर ठुकरा दिया और किसी भी स्तर पर केंद्रीय राजनीति में गांधी परिवार के दो लोगों के बीच टकराव को रोकने के लिए अपना एक तरह से त्याग दिया है। लेकिन फिर भी जो स्थितियां बनी उसके बाद परेशानियां बढ़ी हैं। महाराष्ट्र में भी परेशानी है तो छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी परेशानी है। सबसे ज़्यादा परेशानी बढ़ी है Congress के अंदर राजस्थान को लेकर, और national स्तर पर कुछ और नेता हैं जो बागी रूप अख्तियार कर लिए हैं और Congress में जो Rajya Sabha सीटों का बंटवारा हुआ है उसको लेकर असंतोष जाहिर कर चुके हैं। कुछ नेताओं ने गांधी परिवार के ऊपर हमला किया है तो कुछ ने Congress के कल्चर के ऊपर, कुछ मुखर होकर सामने आए तो कुछ अपने तरीके से दबी जुबान में Rajya Sabha के जो प्रोसेस है, Rajya Sabha में जो राज्यों का नेतृत्व होता है उसके ऊपर सवाल उठाया है। तो किन नेताओं की क्या स्थिति रही है और कौन अब Congress में गांधी परिवार के खिलाफ बिगुल फूकने वाले हैं, इसकी बात बाद में करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि राजस्थान में क्या हुआ। राजस्थान से तीन Rajya Sabha के उम्मीदवार बनाए गए, लेकिन तीनों के तीनों बाहरी उम्मीदवार हैं और तीनों के ऊपर सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार राजस्थान से Rajya Sabha का प्रतिनिधि एक भी राज्य का क्यों नहीं है, क्योंकि पहले से ही ये बात राजस्थान में उठ रही थी और अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के ऊपर इस बात के लिए चर्चा भी हो रही थी कि राजस्थान से जो Rajya Sabha का उम्मीदवार बनाया जाए वो राज्य के अंदर का हो। भारतीय जनता पार्टी ने एक दाव चला और वहां से घनश्याम तिवारी को Rajya Sabha के लिए उम्मीदवार बना दिया, जो कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी कई बार बगावत कर चुके हैं। एक बार पार्टी छोड़ भी दी थी, फिर पार्टी में आए और एक बड़े स्तर से राजस्थान के भारतीय जनता पार्टी के नेता के तौर पर जाने जाते हैं। इसलिए अब सवाल और ज़्यादा गहरा होने लगा कि जब भाजपा ने राजस्थान के ही किसी नेता को Rajya Sabha का उम्मीदवार बनाया तो Congress के पास तीन-तीन सीटें राजस्थान में थी, उसमें से एक भी राजस्थान का क्यों नहीं है, और तीनों के तीनों अपने तरीके से जो गांधी परिवार के वफादार माने जाते हैं उन्हें राजस्थान से बनाया गया है। जो पिछले बार भी जब Rajya Sabha का चुनाव हुआ था तो उस समय भी वहां पर नीरज डांगी, मनमोहन सिंह और केसी वेणुगोपाल को जो Rajya Sabha का उम्मीदवार बनाया गया था, तीनों के तीनों गांधी नेहरू परिवार के, यानी कि केसी वेणुगोपाल Rahul Gandhi के सबसे करीबी, नीरज डांगी सबसे करीबी और मनमोहन सिंह को एक तरीके से पुरस्कार के तौर पर दिया जाता है, जो सोनिया, राहुल, प्रियंका सबके वफादार माने जाते हैं। लेकिन इस बार भी कुछ ऐसी ही स्थिति हुई और अशोक गहलोत जिसके ऊपर दाव लगाने की बात कर रहे थे, विचार कर रहे थे, वो सक्सेस नहीं हो पाया। इसलिए गहलोत कैंप के कई मंत्रियों ने भी बात उठाई है, बगावत करने का इशारा किया है कि अगर ऐसी स्थिति रही तो राजस्थान में अगले साल होने वाले चुनाव में कोई भी Congress का नेता जीतने के लिए तरसेगा। ये स्थिति राजस्थान की बन रही है, क्योंकि वहां से तीन उम्मीदवार जो खड़े किए गए हैं वो हैं एक रणदीप सिंह सुरजेवाला, दूसरा Mukul Wasnik और तीसरा Pramod Tiwari. वासनिक महाराष्ट्र से हैं तो सुरजेवाला हरियाणा से और Pramod Tiwari उत्तर प्रदेश से हैं। इन तीनों को देखा जाए तो एक सीट हरियाणा के लिए भी खाली था, एक सीट महाराष्ट्र के लिए भी, और उत्तर प्रदेश के लिए तो Congress के पास कोई सीट की दावेदारी नहीं थी। लेकिन महाराष्ट्र से Mukul Wasnik को टिकट नहीं दिया गया, बल्कि उन्हें राजस्थान भेज दिया गया। दूसरी तरफ सुरजेवाला को हरियाणा से नहीं भेजकर राजस्थान से भेज दिया गया और हरियाणा से Rahul Gandhi दूसरे नेता पर दाव लगाए और वो भी उनके सबसे करीबी हैं, जिन्हें Ajay Maken कहा जाता है। Ajay Maken राजस्थान में भी बड़ी भूमिका निभाए थे Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी के लिए, और अब भी करीबी नेता माने जाते हैं Rahul Gandhi के, उनको हरियाणा से भेज दिया गया। जबकि हरियाणा के जो नेता सुरजेवाला हैं वो भी Rahul Gandhi के करीबी हैं, उन्हें राजस्थान से भेज दिया गया। Mukul Wasnik जो अभी जी ट्वेंटी थ्री ग्रुप के एक मेंबर माने जाते थे, उन्हें मनाने की कोशिश की गई है और महाराष्ट्र के बदले राजस्थान से उन्हें Rajya Sabha का टिकट दिया गया है। एकमात्र ऐसे जी ट्वेंटी थ्री के बागी नेताओं में से एक हैं जिनके ऊपर लगातार नेहरू गांधी परिवार जो है वो दाव लगा रही थी, लेकिन इन तीनों को राजस्थान से टिकट दिए जाने के कारण राजस्थान Congress दो फाड़ में बट गई है और हंगामा चल रहा है। उसी तरह से महाराष्ट्र के नेता इस बात से नाराज हैं कि वहां से उत्तर प्रदेश के Imran Pratapgarhi को टिकट दे दिया गया है, जो कि उत्तर प्रदेश में अभी Congress की स्थिति सबसे कमजोर है। तीन-तीन नेताओं को जब वहां से Rajya Sabha भेजा जा रहा है तो उसमें Imran Pratapgarhi को महाराष्ट्र से क्यों भेजा गया, इसको लेकर महाराष्ट्र Congress में भी परेशानी चल रही है और महाराष्ट्र Congress के अंदर इस बात की चर्चा तेज हो गई है कि हमारी बात कब सुनी जाएगी। न तो महाराष्ट्र विकास अघाड़ी के अंदर जो एनसीपी और शिवसेना को लेकर सवाल उठा रहे हैं उस पर कोई high command फैसला न ले रहे हैं, और न ही जो Rajya Sabha की सीट दिए जाने की बात थी उसमें भी Congress के किसी भी बड़े नेता का नाम तक सामने नहीं आया। कुछ इसी तरह की स्थिति छत्तीसगढ़ में भी है, क्योंकि छत्तीसगढ़ और राजस्थान की स्थिति पहले से ही Congress की खराब रही है। एक तरफ राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच लगातार टकराव चल रहा है, तो दूसरी तरफ छत्तीसगढ़ में भी भूपेश बघेल और टीएस सिंहदेव के बीच गुटबाजी चल रही थी। छत्तीसगढ़ से भी करीब करीब 12 नेता ऐसे थे जिनके नामों पर चर्चा की जा रही थी और वहां के तीन नेताओं ने Sonia Gandhi को लेटर लिखा था कि हमें Rajya Sabha का उम्मीदवार क्यों न बनाया जाए, लेकिन वहां पर जो दो सीटें खाली थी दोनों पर बाहरी उम्मीदवार को Rajya Sabha का टिकट दिया गया, जिसमें एक गांधी नेहरू परिवार के सबसे करीबी नेता Rajeev Shukla हैं, तो दूसरा बिहार की एक नेता Ranjit Ranjan हैं। अब दोनों के ऊपर इस बात का सवाल उठ रहा है कि दोनों ही पॉलिटिकल आधार या मास लीडर नहीं हैं। Ranjit Ranjan के ऊपर तो इतना ज़्यादा सवाल बिहार और छत्तीसगढ़ दोनों जगह उठ रहा है कि आखिरकार Ranjit Ranjan को Rajya Sabha क्यों भेजा जा रहा है, जबकि उनके हस्बैंड पप्पू यादव खुद ही अपनी पार्टी चला रहे हैं और वो पार्टी Congress के खिलाफ ही काम करती है विधानसभा या लोकसभा चुनाव में बिहार में। और Ranjit Ranjan का अपना कोई आधार नहीं है, जो भी आधार है वो केवल और केवल पप्पू यादव का है, लेकिन फिर भी उन्हें छत्तीसगढ़ से भेजा जा रहा है, इसलिए छत्तीसगढ़ Congress के अंदर भी बगावत चल रही है। अब सबसे बड़ी बात है कि इन सारे जगहों पे जिन 10 उम्मीदवारों को टिकट दिया गया, उसके अलावा जो बड़े स्तर पर Congress में बगावत होने वाली है उसमें बड़े-बड़े नाम हैं और कुछ लोगों ने मुखर होकर Congress का विरोध करना शुरू किया है, जिसमें दो नेता Twitter पर सक्रिय हो गए, एक हैं PawanKhera तो दूसरा नगमा।
PawanKhera ने तो साफ तौर पर कह दिया कि उनकी तपस्या काम नहीं आई। हालांकि बाद में वो उसे बैलेंस करने की कोशिश करते रहे, लेकिन राजनीति में ये बहुत जरूरी होता है। पहले आप अपनी नाराजगी दिखाएं और फिर ये कोशिश करें कि अपनी पार्टी में ही उनकी नाराजगी को समझा जाए, संकेत समझा जाए और उसके बाद आगे उनके खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो, इसलिए बैलेंस के तौर पर कुछ और चीज़ें बता दी जाए कि हम पार्टी के साथ बहुत दिनों से जुड़े हुए हैं और उन्होंने हमारी पहचान बनाई है। PawanKhera ने भी ऐसा ही किया और दूसरी तरफ नगमा ने भी Imran Pratapgarhi का नाम लेकर बताया कि उनके 18 सालों की तपस्या Imran Pratapgarhi से कमतर करके आंकी गई, क्योंकि Imran Pratapgarhi कुछ समय पहले ही Congress ज्वाइन किए हैं और अभी प्रियंका गांधी के साथ थे। उन्हें अल्पसंख्यक वोट यानी मुस्लिम वोट जो उत्तर प्रदेश के हैं अपने साथ लाने के लिए, यूज करने के लिए प्रियंका गांधी ने Rajya Sabha भेजा और वो भी महाराष्ट्र से। तो इस बात का सवाल बड़े स्तर पर उठ रहा है, लेकिन दूसरे और बड़े नेता हैं जो मुखर होकर सामने तो नहीं आए, लेकिन Congress के अंदर इस बात की चर्चा जोर शोर से चल रही है कि अब अपना ये विकल्प तलाश करेंगे। उसमें से एक बड़े नेता हैं Anand Sharma, क्योंकि Anand Sharma हिमाचल प्रदेश से हैं, हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने वाला है और उन्हें इस बात की उम्मीद थी कि उन्हें कहीं न कहीं से Rajya Sabha भेजा जाएगा। दूसरी तरफ उनके कुछ करीबी जी ट्वेंटी थ्री के और नेता हैं, जिसमें से एक भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, जो आजकल Congress के Sonia Gandhi और Rahul Gandhi के करीबी माने जाते हैं और जी ट्वेंटी थ्री के दूसरे नेताओं को Sonia Gandhi के करीब लाने में इस बीच बड़ी भूमिका निभाए, कई बार बैठकें की। और हरियाणा में जब Congress के पदाधिकारियों का चुनाव हुआ तो उसमें भी उनकी बड़ी भूमिका मानी जा रही थी। उन्होंने अपने नज़दीकी व्यक्ति यानी उदय भान को अध्यक्ष बनाया और खुद विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता बने, Congress लेजिस्लेटिव पार्टी के लीडर बने और इसलिए वहां पर कुलदीप बिश्नोई जैसे नेता नाराज भी हो गए थे। लेकिन इस बीच हुड्डा चाहते थे कि हरियाणा से Anand Sharma को Rajya Sabha भेजा जाए, लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई और Rahul Gandhi के करीबी व्यक्ति Ajay Maken को हरियाणा से भेज दिया गया, जिससे हुड्डा भी थोड़े दुखी हैं और दूसरी तरफ Anand Sharma भी दुखी हैं और वो भी विकल्प की तलाश कर रहे हैं क्योंकि उनका राजनीतिक करियर अभी खत्म नहीं हुआ है। Ghulam Nabi Azad को भी ऐसी उम्मीद थी, इसलिए उन्होंने भी जब उन्हें कहा जा रहा था, बात की जा रही थी कि ना हो तो झारखंड से आपकी उम्मीदवारी के बारे में चर्चा की जा सकती है, तो उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया, क्योंकि झारखंड में अभी भी Congress में विवाद चल रहा है कि सोरेन Congress को टिकट देंगे या नहीं देंगे, अब कल जो अंतिम दिन है उसके बाद ये साफ हो जाएगा। सोरेन का जो मीटिंग हुई थी दिल्ली में Sonia Gandhi के साथ, उसमें भी कोई फैसला नहीं हो पाया, इसलिए Ghulam Nabi Azad भी दुखी हैं। तो दूसरी तरफ Congress के दूसरे जो बड़े नेता हैं वो भी बार-बार इस बात का सवाल उठा रहे हैं, जिसमें पंजाब Congress के मनीष तिवारी भी हैं जो आनंदपुर साहिब से अभी सांसद हैं, लेकिन वो देख रहे हैं कि जिस तरह से Congress के अंदर चापलूसी कल्चर बढ़ रहा है उससे उनका भविष्य भी खतरे में पड़ जाएगा। और इसलिए जी ट्वेंटी थ्री के एक बड़े अहम हिस्सा होने के बाद उनको लगने लगा है कि जब धीरे-धीरे सबको किनारा किया जा रहा है तो उन्हें भी किनारा किया जा सकता है। और इसलिए मनीष तिवारी ने भी कई मौकों पर Sonia Gandhi और Rahul Gandhi के खिलाफ बयानबाजी की है पंजाब चुनाव के समय भी, और अब जब Rajya Sabha का टिकट दिया गया तब भी उन्होंने कहा कि Rajya Sabha में जिस तरीके से लॉबिंग की जा रही है उससे तो सवाल इसी बात का उठता है कि Rajya Sabha की प्रासंगिकता होनी चाहिए या नहीं, Rajya Sabha में भेजा भी जाना चाहिए या नहीं। यानी कि उन्होंने भी राहुल और सोनिया के ऊपर सवाल उठाया है। तो अगर देखा जाए तो 10 सीटों के लिए Congress चुनाव लड़ रही है, 10 सीटों के उम्मीदवार की घोषणा की है और 10 सीटों में Congress के करीब करीब 25 ऐसे बड़े नेता हैं जो कहीं न कहीं नाराज हैं, पार्टी के अंदर भी और गांधी नेहरू परिवार से भी। राजस्थान से लेकर छत्तीसगढ़ तक Congress में कोहराम मचा हुआ है और कुछ समय के अंदर ही ये विस्फोटक स्थिति पैदा हो सकती है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।